राश्ट्रिये शेक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शेक्षिक प्राध्योकी की संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारप्रस्तु थे आठ से ग्याना वर्ष के बच्चो हेतु हमारे पेड़ पौधे शंखला के अंतरगत कारिक्रम जामुन। बच्चो आज हम परियावरण के बारे में बाच्चीत करेंगे जी बाच्चीत का विशे होगा प्रकृति की देन। अच्छा ये बताओ प्रकृति से हमें क्या-क्या मिलता है बोलो शाबाष्ट। अच्छा यह बताओ कि इन में सबसी अच्छा कौन लगता है अच्छा अच्छा सौरफ तुम्हें क्या अच्छा लगता है जी आस्मान जब पक्षी होते हैं तो दिल करते हैं कि मैं भी उनके साथ हुड़ू मुझे तो पेड अच्छे लगते हैं मुझे आम बहुत बहुत अच्छे लगते हैं मुझे तो वो जामून जो पेड पर लगते हैं बड़े स्वादिश्ट लगते हैं भाया जामून खाने से भी कोई फायदा है अरे वह जामून तो जामून है फल दिखने में खुबसूरत खाने में स्वादिश्ट होते हैं और जामुन का पेड़ छायादार मैं बात बताओं भाईया बोलो मेरी दादी है न हर साल मेरे जन दिन पर मेरे लिए पेड़ लगवाती है अच्छा इपना बढ़िया तोपा मिलता है तुम्हें अरे वाँ अच्छा यह बताओ अब तक कित धक利ता और वेस्फिक ने साल की हो तुम दैसल की में तो फीर भी दशी हुए नहीं नहीं नंहीं ौइन नहीं भई? 10 थई हुए नहीं हुए नहीं भाईatra क थो मैई लगालौ बच्छो सुनो मैं बच्छो नहीं तो 10 पेड़ हुए 1 देखो ना नीम केला संतरा अम्रूद और वो क्या था आम और और अनार अशोक नीबू और पपीता शाबाश अच्छे ये बताओ इस साल कौन सा पेड लगाओगी अपने जनम दिन पर इस जनम दिन पर जाम उनका पेड लगाओगी अच्छा ये बताओ हम कहाएं जौन खाने जब बहुता हो जाएं को साक्या तो इसका मतलब है छे साल लगेंगे जामुन खाने में चारुठी में जरूर ओंगड़ smackya labora अच्छा कितने बच्चों ने नहीं देखा जामुन का पेड़ दिखा कर लाओंगा सौरब इधर आओ यह देखो यह कौन सा पेड़ है यह तो आम का नहीं है आम के पत्तों से इसके पत्तों के शकल कुछ मिलते जुद्थी है देखो इस पीड का नाम है अशोक और यह तो नीम का है ना हाँ वो पेड़ नीम का ही है यह शाइद पीपल का पर घ्यामुन का पेड़ तो कहीं मिलें लह मैं खाल बहु थूंदो वह देखो उदार भी पेड हें वहां भी पेड दिखाई दे रहे है भया बहुत भया मचे पैदा चलगया क्या बोलो-बोलो वह जो साम दें अरिखो ए ना वहां पर पांच पेड है अचलो खमशन बहुत अजब अजब आजब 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 अब देखा कितने सारे पेड़ है यह जामुन के पेड़ कितने सारी जामुन लगे हुए तो यहां तो कोई जामुन का गाना भी गा रहा है जामुन है क्या काली काली लटक रही है डाली डाली तो मुठ है रो मैं उपर जाओ तो मुठ है रो मैं उपर जाओ ना बबा ना उपर नहीं जाना कच्ची कच्ची इसकी डाली ठेहरो रुको मैं जुगत लगाओं हाथ डाल पकड़ कर खूब हिलाओं टपक पड़ेगी टप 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 बीनों बच्चों जट पट जट तपक पड़ेगी टप टप तप देखा बच्चों वो गा गा घर बच्चों को खुश कर रहा है अरे बच्चों देखो वो जट बेशने वाली बैठी है आओ जामुन खाते हैं काले काले रह जामुन बढ़िया बढ़िया खा जामुन आओ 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 अरे मुनिया इधर आओ मीठे मीठे जामुन खाओ आओ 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 थेहर के एक मिनट जट पट पैसे इधर बढ़ाओ लाओ चलो पैसे दो बहुत मीठे हैं मेरे जामुन बढ़े निराले अरे खाले मुनिया खाले लाले अरे दो रुपे के मुझको भी देना ये लो बाबुजी लो वाह जामुन तो बहुत मिठे इस तरह जामुन बेच कर कितने पैसे कमा ले अरे बाबुजी क्या बताएं बच्चों की पढ़ाई पर कपड़ों कर साब खर्च हो जाता है अच्छा बाबुजी ये सब बच्चा आपके हैं हां सब मेरे हैं जैनी मेरे स्कूल में पढ़ते हैं अच्छा समझी बाबुजी बच्चे बहुत प्यारे हैं अरे कुछ नहीं बिटुआ जामुन जामुन ऊपर देखो बड़ा स्वाधेश थे पता है भाया सौरब ने जैसे ही उपर देखा टप पेर से सीधा जामुन इसके मुवें जामुन खाने का तो मजा आ गया अरे बिटुआ जामुन जैसा फल दूसरा कोई नहीं वो देखो मेरी मां बहुत प्यार है उसे जामुन से अब क्या बताओं बाबुजी उसका बस चले तो पूरा साल जामुन पेड़ पर ही लगे रहे अच्छा वो बकरी वो भी मेरी अम्मा की है अरे जाओ मिलो उसको बड़ा अच्छा लगता है जब कोई मिलने आता है हां द अम्मा यहां तो खूब रोनक है तुम कौन हो बेटा मैं मैं बच्चों को पढ़ाता हूं स्कूल में अच्छा मास्टर जी हो हां अम्मा जी अम्मा यह जामुनों का क्या कर रही हो बेटा पूरी जिंदगानी बीद गई जामुन के सहारे तुम पड़े लिखे लोग तो प ज्यादा हां हां कह तो ठीक ही रही हो अम्मा यह जामुनों से क्या बना रही हो जामुन तो मेरी जान है बिटिया जामुन का मौसम है तो सिर्का बना रही हो सिर्के क्या करते हैं अरे बेटा पेट दरत हो जरासा पानी में मिलाओ और पी जाओ दरत फुर्ट देखो जामु ने तो इसकी ठंडी ठंडी हवा में पूरी जिंदगी बिता दी क्या होते हैं तुम्हारे पंखे वो बिजली वाले पेर तो सच मुछ बहुत ही सुन्दर के साथ साथ गुणवान भी बहुत है यह तो हकीम बैद है इनसे पूछो यह देशी दवाईयां अरे उनमें तो इसकी चाल, पत्ते, गुठली सब, सब काम आते हैं अच्छा हाँ और वो मदू में जिसे पड़े लिखे लोग क्या केवे हैं शुगर शुगर हाँ शुगर बड़ी बुरी बीमारी है अरे इसकी जामन की गुठली का चूरन ही इसका इलाज है अच्छा इनी जामनों की गुठलि उसका चूरन बना कर देते भाई ये तो बहुत काम की बाते हैं और तो और मास्टर जी सुनो मैं तो जामन के रंग से घर में कपड़ों को भी रंग लेती हूं अरे वाँ तुने धेर सारे जामन खाएं ना इसलिए ऐसी हो गई रंग उतर जाएगा अच्छा अच्छा अम्मा ये जामन के पेड़ तुमने लगाए है अरे बेटा गिनोगे तो गिन नहीं पाओगे पेड़ लगाना तो शौक था मेरा पच्पन में पहला पेड़ लगाया जब मैं कोई छे बरस की थी सुना बच्चो हाँ और आज तीन उपर साथ की हूँ अब तुम खुदी हिसाब लगा लो बेटा ये तो शौक की बात है अच्छे बढ़िया पौधों के पीज खटे करना फिर पीज पोकर पौधे तयार करना फिर पौधों को बच्चों की तरह पाल प बार तो ठीक है बच्चपन से साथ है मेरे बेटा आश तो मुझे भी क्या बच्चपन की याद दिला दी तुमने चपकाती गाती फौधे लगाती कुछ ऐसे जमुना किनारे कितने जमुन होंगे दस नहीं बीस नहीं सोदो सोतो होंगे अम्मा हम भी गए क्यों बच्चों हाँ बच्चा हाँ हाँ क्यों नहीं तुम सब मेरे साथ गाओ जमुन के पेड़ पर कितने पत्ते होंगे सो नहीं दो सो नहीं लाखों तो होंगे सो नहीं दो सो नहीं हाँ लाखों तो होंगे जामुन के पेड़ पर फूल कितने होंगे हजारों नहीं, लाखों नहीं, करोडों तो होंगे जामुन के पूलों पर फल कितने होंगे अरे बच्चों गिन नहीं पाओगे, चुन चुन कर खाओगे भूल नहीं पाओगे, बार बार आओगे जामुन तो आप सबको बहुत पसंदे हैं क्यों है ना तो फिर हमें ये बताओ जामुन के दो आशधिये गुण कौन-कौन से हैं और साथ ही बरसाथ के मौसम में जामुन के अलावा और कौन-कौन से फल आते हैं ये भी बताओ जामुन अभी आप सुन रहे थे ये कारिक्रम विशे विशेशक्य एवं परियूजना मार्ग दर्शन सुश्री जै चंदिराम संयुक्त निदेशक्य कलाकार सुचित्र गुप्ता जै शिरी अरोडा नीरश्चर्म बाल कलाकार मालती आरती आशीश और नीरजा द्वन्यंकन चंदन सिंग नर्मान सहयोग वंदना अरिमर्दन तथा नर्मान एवं प्रस्तुती रमेश रानी शर प्रस्तुती आर्मान